कि हलो बच्चो आज हम पढ़ेंगे आज हम पढ़ेंगे human neural system ठीक है आज हम क्या पढ़ेंगे human neural system अब human neural system में कौन कौन से पार्ट आते हैं हमारे तुसकर से पहला पार्ट आता है हमारा cns दूसरा आता है अब cns में दो पार्ट आ जाते हैं तो इसके बाद में अगर हम भागों क्या आगया ङया तो दूसरा डिवाएटी इसके बाद में अगर हम आगा कर लेते सबसे पहले हम सी एनेस की बात कर लेते हैं सी एनेस का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल निवरल सिस्टम का वर्क क्या होता है जहां इनफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग और उसे कंट्रोल करने का काम हमारा सेंट्रल नर्व सिस्टम के द्वारा किया जाता है उसके बाद में अगर दूसरा टर्म समझते हैं कौन साम पी एनेस तो पी एनेस में क्या होता है पेरी फेरल नियूरल सिस्टम होता है जहां पर क्या होता है सरीर की सभी नियूरॉंस जो क्या होता है जिदनी भी हमारे बाड़ी में नियूरॉंस होती है वो क्या होता है सी एने है कि आपन हम पार्ट करेंगे सी ठीक है तो हमारा क्या होता है कि प्रकार यह जो होता है ठीक है उन्हींपूल्स को टिशू या ओर्गें से सीड़्प करने का उनका काम करते हैं ठीक है यानी क्या होगा इफ Влад पड़ोस मिलते हैं उन्य इंपूल्स को क्या करते हैं एक उ और सब्सक्राइब करते हैं यह हैं से संबंदिक यानी स्बैकर छेThat से संबंदी जितने भी हमारे पेरिफेरल टिसू हो या और्गेंस हो वहां तक क्या करते हैं इनको ट्रांस्वीट करने का वर्प करते हैं अब बात करते हैं सुमाइटिक निउरल सिस्टम की ठीक है सुमाइटिक निउरल सिस्टम क्या होता है तो सुमाइटिक निउरल सिस्टम ऐसा निउरल सिस्टम होता है जो क्या होता है कि इंपूल्स को CNS से मतलब जो बॉडी को इंपूल्स मिलते हैं वो क्या करता है उस इंपूल्स को यानि सेंटर निउरल सिस्टम से क्या करता है स्केल्टर मसल्स को ट्रांस्मीट करता है या ले जाता है ठीक है यानि क्या करेगा इंपूल्स को से ले करके स्केल्टन मसल तक पहुचाने का काम करता है कौन करता है तो यह समाइटिक नूरल सिस्टम करता है उसके बार में आ जाते हैं प्रस्राइब ब्रक्टव से सकते हैं। बिना रुके काम करते हैं तो उन involuntary organs की बात करें, तो involuntary organs तक जो impulse पहुचाता है, वो कौन पहुचाता है? हमारा CNS के जाते हैं, यानि CNS के हमारे जो भी impulse होंगे, वो involuntary organs और smooth muscles तक ले जाते हैं और ये सारा काम करन करता है, तो ये autonomic neural system हमारा work करता है. अब हम बात करते हैं Autonomic Neural System की ठीक है तो Autonomic Neural System को दो पार्ट में डिवाइट कर गया पहला होता है पहला हमारा सिस्टम है Sympathetic Neural System Sympathetic Neural System का मतलब जहां पर सेंपथी से रिलेटेट चीज़े आ जाए वहां पर यह कंट्रोल हमारा Sympathetic Neural System को होता है जैसे Responding किसके लिए रिस्पॉंस करता है तो जैसे Dangerous Condition आ जाए तो जहां पर responding किसके लिए करता आई यारी Dangerous Condition और stresful condition या situations वहां कर हमारा क्या होता है Sympathetic Neural System क्या करता है वर्क करता है ठीक है आगे आ जाते हैं Parasympathetic Neural System क्या क्या होता है यह कैसे वर्क करता है तो एक नेट्वर्क और निर्वोस की बात आजये इन कंडिशन के वहां सीटपर।